सबसे पहले इसके प्राइजिंग शुरू होने वाली 85,000 रुपीज से इसके हिसाब से 200 किलोमेटर तक रेंज मिलेगी चेंड राय मोडर भी देखने को मिलने वाली है और भी बहुत कुछ आपको डिटेल इस वीडियो में सब कुछ देने वाला जो सबसे पहले जो ब्रैंड ह वह इंडियन ब्रैंड है बैंगलूरु बेस स्दर टेजर एक्ट्रेक्स कोटर और इस कंपड़ी ने अपने एक्ट्रेक स्कूटर को एटट criter some और को अचिफिंग शुकर्पनी श्क्रेंस को में जो कि आच स्क्रिन पर देख सकते हो और उसके बाद काफी कस्टमर इस्ट्र स्कूटर के ओपर एट्रेक्टिव भी होए हैं कमपनी ने इंडिया के पार्ट जाता तर यूज़ करके कम प्राइज में ये इलेक्ट्रिक स्कूटर कस्टमर तक पहुच सेके इसके इनने इसको बनाया है सबसे पहले इसमें को तीन मॉडल देखने को मिलने वाले हैं स्टार् बगर इन्होंने अन्विल के इसमें रहेगी वह सबसे हाइस्ट चलने वाला मॉडव रहने वाला है सबसे यहनव करते हैं सबसे नहीं क करसे स्कूट disposat सकती है और काफी कस्तमोर को chain drive motor चाहिए होती है, long life चलती है, तो उनकी लिए N1 Pro model रहने वाला है, जिसमें 140 km के IDC range होगी, बट कमपनी 2 range directly 132 km की बता रहे है, स्पीड इसका 70 km का रहने वाला ही chain drive motor देखने को मिलेगी, और कमपनी ने बजट का बहुत ही द्यान रखा है दोस्तों, जिनको भी 200 km वाला model चाहिए, उनका बजट ज्यादा होगा तो भी आगे वाला model ले सकते हैं, जनको 200 km तक range मिलेगी, 70 to 80 km का स्पीड देखने को मिलेगा और भी थोड़े से features increase कर सकती है, अगर हम features की बात करें, तो normal features से लेकर highest features तक आपको features देखने को मिलेगे, डिस्पले की बात हो गई, या चाहे जो safety features आते हैं, वो आपको सब कुछ देखने को मिलेगे, लेकिन वो pricing के हिसाब सब को features मिलेगे, जो इसकी शुरू होती है, 85,000 रुपीज से starting वाला model शुरू होगा, इस में पको 110 km की ID सेरेंज देखने को मिलने वाली है, और जो highest model रहेगा, वो आपको 110,000 से लेकर, 115,000 रुपे तक एक शुरूम प्राइज में देखने को मिलने वाला है, अगर हम launching की बात करें, तो already company ने काफी expo में electric scooter showcase की है, वीडिय है, तो एक झाशे को मिलने वाला की।